यार जब Trading की मैंने शुरुआत करी थी अपने करियर की, तो मैं हर बार जब भी मुझे लॉस होता था तो मैं एक ही चीज़ करता था, और वो क्या था? वो ये था कि मैं सोचता था कि यार मेरे सेटअप में कुछ गलत तो नहीं है, क्या मैंने गलत सेटअप अप्लाई कर लिया है, क्या मुझे अपने सेटअप चेंज करने की ज़रूरत है, क्या मुझे किसी एक्सपर्ट एडवाइस की ज़रूरत है, क्या मुझे कोई पचास साठ हज़ार रुपये दे के एक नया सॉफ्टवेयर ख़रीद लेना चाहिए। ये सारी चीज़ें ना जब मैंने बिगिन किया था तब ये सारी चीज़ें मेरे दिमाग में चलती थी। आ, बहुत आ, समय जब इस पे बिताया बिताया बिताया, फिर कुछ किताबें पढ़ी, कुछ अच्छे लोगों से मिला जो बढ़िया ट्रेड करते थे, तब पता लगा कि यार ये सेटअप वेटअप तो सबका अलग है। मतलब उस समय पे सबसे ज़्यादा लोग फ्यूचर्स में ट्रेड करते थे, तो कोई लोग फ्यूचर में केवल लॉन्ग करके पैसा बना रहे हैं, कोई लॉन्ग शॉर्ट पोर्टफोलियो बना रहा है, कुछ लोग ऑप्शन बाय करके पैसा बना रहे हैं। तो मुझे लगा कि यार सेटअप नहीं होगा, फिर कुछ और होगा। फिर मैंने थोड़ा और पता लगाया पता लगाया, थोड़ा चांस मारने के चक्कर में ना मैंने थोड़ा ये सारी चीज़ें जो काल्पनिक लगती हैं एक नेचुरल माइंड को, एक रेशनल माइंड को, कि भाई अगर मंडे को है तो मंडे को ट्रेड मत करो, ट्यूसडे को इस समय पे ट्रेड करो, ये सारी चीज़ें भी मैंने करके देखी। समय, हॉरोस्कोप, नंबर्स, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ये शायद काम नहीं करते होंगे, लेकिन आ, मेरे लिए वो कुछ समय काम करी, उसके बाद वो भी काम नहीं कर रही थी। तो मैं बड़े दुविधा में था कि एग्जैक्टली ये Trading की दुनिया में काम करता क्या है, कुछ काम भी करता है या सही में ये स्पेकुलेटिव है, जुआ है जैसे कि सब लोग कहते हैं। और फिर मेरे को समझ में आया कि यार ये Trading में जो चीज़ काम करती है ना वो केवल एक चीज़ है, और वो होती है psychology. और इसी के बेस पे मैंने अपने चैनल पे मैक्सिमम जो Trading रिलेटेड वीडियोज़ हैं वो psychology के अराउंड रहते हैं। कुछ लोग कहते हैं कि भैया आप जिस तरह के लाइव Trading करते हो आप जितने हो सके और वीडियोस डालो, उससे बहुत सीखने मिलता है। लेकिन मेरा मानना है कि उसके हिसाब से तो काफ़ी सारे वीडियोज़ ऑलरेडी हैं, तो मैं बीच बीच में डालता हूँ, रेगुलरली नहीं डालता हूँ। फिर कुछ लोगों का कहना है कि आप सिर्फ सेटअप सिखाओ, सेटअप सिखाओ। अगर आप अपने चैनल को अच्छे से खोजते हो तो थर्टीन टू फोर्टीन सेटअप्स है मेरे दोस्त, और कितने चाहिए, फ्री में थर्टीन टू फोर्टीन सेटअप्स आपको दिए हुए हैं, जाके आप एक्सप्लोर कीजिए। तो मैंने सोचा क्यों ना इस दिवाली मैं आप लोगों के लिए एक सीरीज़ लेके आऊँ जहाँ पर मैं मेरी लाइफ से जो मैंने कुछ साइकोलॉजिकल हैक्स सीखे हैं, जो साइकोलॉजिकल कंसेप्ट सीखे हैं, वो सब आप लोगों के साथ डिस्कस करूँ। तो ये उस सीरीज़ का फर्स्ट पार्ट है। प्यार बरसाइएगा लाइक्स के थ्रू, कमेंट्स में बताइएगा, लिखिएगा psychology अगर आपको और इस तरह के वीडियोस चाहिए, जिससे मुझे पता लगे कि हाँ आपको इससे कुछ सीखने में। और इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा because कुछ खास दिवाली के अवसर पर आप लोगों के लिए गिफ्ट है, तो मेक श्योर आप एंड तक ज़रूर देखें। तो चलिए आज के दिन मैं करीब पाँच पॉइंट्स आपके साथ डिस्कस करूंगा। तो पहला पॉइंट है कि हम अक्सर क्या गलती करते हैं, हम प्रोसेस गलत फॉलो करते हैं। देखिए आप लोगों का ये एग्जाम्पल लेते हैं आज के समय पे, आप लोगों के एग्जाम्पल से पहले ना हम थोड़ा एक उदाहरण ले लेते हैं। Let's take an example. एक घोड़ा है, जो घोड़े का कार्ट होता है ना, जो मतलब घोड़ा खींच के लेके जाता है, जस्ट इमेजिन उस कार्ट को अगर आप घोड़े के सामने लगा देते हो तो क्या वो घोड़ा सही से वॉक कर पाएगा? या बुल ले लो, बुल कार्ट जो होता है उसके सामने अगर आप लगा देते हो, बुलक कार्ट जिसको कहते हैं, क्या वो उस चीज़ को खींच पाएगा? नहीं। उसका एक तरीका होता है। तरीका क्या होता है कि उस कार्ट को आपको उस बुलक के पीछे लगाना पड़ेगा, उस बुल के पीछे लगाना पड़ेगा, उस घोड़े के पीछे लगाना पड़ेगा, तभी जाके वो स्मूथली चल पाएगा, तभी जाके वो आपको आपके डेस्टिनेशन पे लेके जा पाएगा और तभी जाके वो एफिशिएंटली वर्क कर पाएगा। यही सेम चीज़ जब Trading की दुनिया में आते लोग भूल जाते हैं। मैंने अक्सर देखा है बिगिनर बंदा आता है, भैया हेजिंग, टॉप हेजिंग स्ट्रेटेजीज की वीडियोस बना दो, भैया आप ना एक काम करो, आप रेशियो स्प्रेड्स को हम कैसे एग्जीक्यूट करें वो सारी चीज़ें बता दो, एडजस्टमेंट्स कैसे करें वो सारी चीज़ें बता दो। पर दोस्त आप प्रोसेस ही गलत फॉलो कर रहे हो। प्रोसेस के स्टेप्स क्या होते हैं पहले ये तो समझो। पहला स्टेप होता है अपनी पर्सनैलिटी को समझो। आप जस्ट because आपका पड़ोसी बना रहा है स्विंग Trading से, इसके कारण आप स्विंग Trading लेते हो, वो गलत है। जस्ट because अभिषेक भाई स्कैल्पिंग से और ऑप्शन बाइंग से भी पैसा बना लेते, मैं करूंगा ऑप्शन बाइंग, वो गलत है। पहले अपनी पर्सनैलिटी तो समझो, पर्सनैलिटी समझो ताकि आपको पता लगे आपका टेम्परामेंट कितना है, आपके अंदर पेशेंस कितना है, आपके अंदर कैपेसिटी कितनी है, पहले ये चीज़ समझो। नेक्स्ट, उसके बेसिस पे आप स्टडी करो, रिसर्च करो, अच्छे चैनल्स वॉच करो, जैसे कि अपना है, सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करो, और अपना एक सेटअप बनाओ। सेटअप इंडिकेटर बेस भी हो सकता है, प्राइस एक्शन बेस भी हो सकता है। सेकेंड स्टेप वो होता है। तीसरी चीज है जर्नलाइजिंग शुरू कर दो। लाइव ट्रेड जब कर रहे हो अपना जर्नल बना के रखो, आप देखो गलतियां कहां पे कर रहे हो, कहां पर आपके पास स्कोप ऑफ इंप्रूवमेंट है। ये होता है सही स्टेप। तो सबसे पहली मिस्टेक जो आप लोग कर रहे हो वो प्रोसेस गलत कर रहे हो। तो आज के टाइम पे अगर ये वीडियो देख रहे हो, इस वीडियो के बाद एक पॉज लो, पॉज लो अपने जीवन में, अपने आप से पूछो कि कहीं मैं प्रोसेस तो गलत फॉलो नहीं कर रहा हूँ, मैं इधर उधर के कर रहा हूँ। एक चीज लो, उसको छह महीने डिवोट तो करो यार, आप इधर से उधर इधर से उधर उचकते रहते हो। पहली चीज आपको वो करनी है। दूसरी चीज़ है, दूसरी चीज़ होती है ना, एक रिग्रेट मशीन हो जाती है। एक रिग्रेट मशीन मैं आपको बताता हूँ कैसा। Let's take an example. Weekend आ रहा है, फ्राइडे के दिन आपने बहुत सारे कॉल्स इंडेक्स के बाय कर लिए, आपने निफ्टी के काफ़ी सारे कॉल्स बाय कर लिए। अब उस दिन आप एंड ऑफ द डे देखते हो, और ऐसा कितने लोगों के साथ हुआ है कमेंट्स में बताना। एंड ऑफ द डे आप देखते हो कि यूएस मार्केट ना बहुत नीचे गया, तीन चार परसेंट गिर गया हुआ है, हज़ार दो हज़ार पॉइंट नीचे गिर गया है, यूरोपियन मार्केट गिर गया, और अब आपको हो जाता है टेंशन। पहली चीज़ क्या होती है, आपका पूरा वीकेंड खराब हो जाता है। दोस्तों के साथ पार्टी करने का मूड था, वो पार्टी आप कैंसिल कर देते हो। हस्ब अपने हस्बैंड या फिर अपनी वाइफ जो भी हैं आप, मतलब लेडी या जेंट्स हैं उसके हिसाब से आप उनके साथ अच्छा क्वालिटी टाइम स्पेंड करने वाले थे, लेकिन आपके चेहरे पे आपका हुलियो बदल चुका है, दुखी दुखी आप रह रहे हो। और आप पूरे time constantly over the weekends, over the Friday evening आप यही चल रहा है, नींद आपकी खराब हो रही है, आप यही सोच रहे हो कि यार मैंने तो नुकसान कर दिया, अब क्या होगा, नुकसान कर दिया, अब क्या होगा। ये बहुत गलत है यार। आपको सबसे पहले ये समझना है कि नुकसान तो अब होगा ना, कॉल्स खरीद के गए हो, हेजिंग करी नहीं है, पोजीशन साइजिंग आपने देखी नहीं है तो नुकसान तो होगा ना। तो सबसे पहले मेक पीस विथ it, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, पहले पीस बना लो। सोशल मीडिया मत देखो, वो लोग ऑर्डर आ देंगे। टेलीग्राम मत देखो, जब तक आपका पोजीशन नहीं कट जाए वो ऑर्डर आ देंगे। अपने माइंड में एक पीस बनाओ। जैसे मैं क्या करता हूँ मैं बताता हूँ, अगर गलती से, वैसे तो मैं अनहेज लेके नहीं जाता हूँ, गलती से अगर कोई ऐसा सिचुएशन आने वाला भी रहता है जब मेरे को पता है पूरी तरीके से मार्केट मेरे अगेंस्ट होता है, जितने लोग मेरे को Twitter पे फॉलो करते हैं उनको ये चीज़ पता है, Twitter का हैंडल ये रहा, कि मैं सबसे पहले क्या करता हूँ, मैं अपना एजम्पशन निकाल लेता हूँ कि ये मुझसे गलती होने वाली है, और मैं पहले ही एज्यूम कर लेता हूँ कि उस पर्टिकुलर क्वांटिटी पे मैं 50% लूज करने वाला हूँ। वर्स्ट केस सिनेरियो में एज्यूम कर लेता हूँ। वर्स्ट केस क्यों? अब आप खुद सोचो, अगर आपने कॉल्स भी लिए हुए हैं, अगर मार्केट 2-3% भी नीचे इंडेक्स खुलता है, वर्स्ट केस अपन ले रहे हैं, उस केस में भी ऑप्शन का जो आपने जो भी ऑप्शन लिया उसका पहला टिक एटलीस्ट आपको 40 से 50% का डाउन दिखेगा, और वो आपको मौका देगा एटलीस्ट अगर आप मार्केट ऑर्डर पे भी वहां पर एग्जिट करते हो, वो खुलते ही 90% डाउन नहीं खुलेगा इन 99.9% केसेस। तो आप जब ये मेंटली प्रिपेयर कर लेते हो तो मेंटली आप ये भी प्रिपेयर कर लो कि मेरा नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, मैं अगली चीज़ क्या करने वाला हूँ, मैं अपने आप को प्रिपेयर कैसे करने वाला हूँ। यही सारी चीज़ें तो Mark douglas भाई साहब भी बताते हैं। उनकी जो किताबें हैं, जितनी भी उनने psychology रिलेटेड किताबें लिखी हैं, जैसे trading in the zone. So देखिए, नॉलेज लेना कितना ज़रूरी है आपको अब समझ में आ रहा होगा। और अब में से काफ़ी सारे लोग Trading में ना psychology रिलेटेड मिस्टेक्स कर लेते हैं। इससे कैसे बचा जाए? वेल, कुछ अच्छी किताबें पढ़ लें, और पढ़ने का समय नहीं मिल रहा तो भैया सुन लें। कैसे? ऑडियो बुक्स आप सुन सकते हो ना भैया, बुक समरीज हैं और प्यारे प्यारे किताबें हैं ऑन कुकू एफएम। मैं यहाँ पर बुक समरी सुन रहा था psychology ऑफ मनी, जो काफ़ी सारे myths around money and psychological aspects को क्रैक करती है। और दिवाली पे तो भैया धमाका चल रहा है कुकू एफएम पे। जी हाँ, अगर आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए कोड से डाउनलोड करते हैं कुकू एफएम और यूज़ करते हैं कोड DIWALI50, जो कि वैलिड है 19 से लेके 25 ऑफ दिस मंथ तक, तो आपको 50% ऑफ मिलेगा सभी प्रीमियम सब्सक्रिप्शन पे। और इतना ही नहीं, you can even win gifts like car, gold coin, vouchers worth 10 lakh rupees. तो हरी कीजिए, किस चीज़ का वेट है। 25 अक्टूबर तक ही ये ऑफर, और डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, तो जाके चेकआउट ज़रूर कीजिए। तो इस तरह से आप लोग जाके अपने साइकोलॉजिकल एस्पेक्ट को संभाल सकते हो। बिकॉज एक चीज़ समझ लो, एक्सटर्नल चीज़ों को ना आप कंट्रोल नहीं कर सकते हो, लेकिन इंटरनल चीज़ों को आप ज़रूर कंट्रोल कर सकते हो। नेक्स्ट, इसी से रिलेटेड है, मेंटल रिहर्सल हर दिन करो। मार्केट ओपन होने वाला है, चाहे आप इंट्राडे ट्रेडर हो, चाहे आप स्विंग ट्रेडर हो, चाहे पोजिशनल ट्रेडर हो, चाहे हेजिंग करने वाले हो, चाहे ऑप्शन सेलर हो, चाहे ऑप्शन बायर हो, तो रैप जैसा लग गया, लेकिन ठीक है जो भी है, बट जो भी हो आप, आपको हमेशा सबसे पहले ना एक मेंटल रिहर्सल करना पड़ेगा। आपको सोचना पड़ेगा कि अगर मार्केट इस तरह से खुला, सारी प्रोबेबिलिटी सोचो, तो मैं किस प्रकार के ट्रेड कर सकता हूँ या सकती हूँ। अगर मार्केट उस तरह से खुला तो मैं किस तरह के ट्रेड कर सकता हूँ, कर सकता हूँ। इस तरह के जब आप मेंटल रिहर्सल बार बार करोगे तब आपकी एक्यूरेसी बढ़ेगी, तब आपका एसेंस बढ़ेगा और तब जाके आपकी प्रोबेबिलिटी बढ़ेगी। मैंने अक्सर काफ़ी सारे न्यू कमर्स को देखा है, वो एकदम फ्रेश स्लेट ऑफ माइंड से उतर जाते हैं मार्केट में। और उसके बाद मार्केट अगर कुछ भी थोड़ा सा सरप्राइज देता है ना, दे गेट बैफल्ड, कंफ्यूज हो जाते हैं कि अब क्या करें भैया, अब तो समझ में नहीं आ रहा, हम तो बुरी तरह से फंस गए। आपको एक चीज दिमाग में गांठ बांधनी है भाई कि मार्केट तो किसी भी दिन सरप्राइज कर सकता है। अचानक से मोदी जी आ जाएंगे, मित्रों कह देंगे और अचानक से मार्केट ऊपर नीचे हो जाएगा। अचानक से हमारी फाइनेंस मिनिस्ट्री आ जाएंगी, तीन घंटे का एक सेशन देंगी जिसमें से काम का सिर्फ दस सेकंड का होगा, फिर अचानक से मार्केट का कुछ हो जाएगा। अचानक से पुतिन भाई साहब वहाँ पे बोलेंगे कि यार मैं तो रस्सी बम, सुतली बम, लक्ष्मी बम ये सब फेंक रहा हूँ यूक्रेन पे, फिर उसके बाद कुछ हंगामा हो जाएगा। तो आपको समझना है अचानक से कुछ भी हो सकता है, तो मेंटल रिहर्सल पहले करके रखो। तो मैं हमेशा तीन पॉसिबिलिटी बना के चलता हूँ मार्केट में जब भी आता हूँ। पहला, अगर सारी चीज़ें अच्छी गई तो मैं किस समय पे, मेरा इमोशनल स्टेट कैसा होगा जब मेरे को रुकना है। तो जब मेरे को लग रहा होगा कि यार आज तो बहुत पैसा बन गया, बहुत पैसा बन गया, मैं अपना सिस्टम वहाँ पे क्लोज करूँगा, वरना यूफोरिक स्टेट में मैं बहुत पैसा गंवा सकता हूँ। अगर मेरा इतना इतना नुकसान हो गया तो मैं निकल जाऊंगा। अगर मार्केट साइडवेज गया और मेरे को अपॉर्चुनिटी नहीं मिल रही ग्यारह बजे तक, बारह बजे तक, तो मैं मार्केट बंद करके अपने दूसरे काम पे लग जाऊंगा। तो इस तरह से मेंटल रिहर्सल आपको करना शुरू करना है। अभी तक वीडियो लाइक नहीं किया है दोस्तों तो लाइक जरूर कीजिएगा, प्रोत्साहन मिलता है। नेक्स्ट, आपको एक चीज़ समझनी है, आप रिस्क अवॉइड नहीं कर सकते हो। काफ़ी सारे बच्चे, काफ़ी सारे लोग, काफ़ी सारे लर्नर्स मुझसे पूछते हैं भैया हमको रिस्क अवॉइड करना है, शेयर बाजार में हम रिस्क कैसे अवॉइड कर सकते हैं? नहीं कर सकते हो। आप रिस्क मिटिगेट कर सकते हो, रिस्क रिड्यूस कर सकते हो, बट रिस्क अवॉइड नहीं कर सकते हो। एक सिंपल से एग्जांपल देते हैं। आज से कुछ साल पहले मैंने पीएसयू बैंक के काफ़ी सारे फ्यूचर्स पचास साठ लॉट अलग अलग काउंटर्स के खरीद लिए थे। मुझे क्या पता था अगले दिन से कुछ ख़राब खबरें आएंगी और पीएसयू बैंक्स नीचे गिरने लग जाएंगे, जिसके बारे में मैंने पहले भी शायद अपने कुछ वीडियोस में बताया है कि मुझे थोड़ा सा नुकसान नुकसान होने लग गया, भारी नुकसान हुआ कुछ लैक्स में। तो आप लोगों को बता दूं ये मेरे कंट्रोल में नहीं था, लेकिन मेरे कंट्रोल में क्या था जो मेरे को बाद में समझ में आया कि भाई आप पचास साठ लॉट फ्यूचर्स के जो एक एक लॉट्स के साथ एक एक काउंटर में गए थे, उसकी जगह आप दस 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 लॉट के तीन शेयर, तीन स्टॉक्स पे ले लेते बेस्ड ऑन कैपिटल साइज। अगर आपको इतना ही कॉन्फिडेंस था तो भी आप ऑप्शंस के साथ थोड़ा सा हेज कर सकते थे। तो ये सारी चीज़ें ना सारा रायता फैलने के बाद आया था। तो एक चीज़ आपको समझनी है कि आप रिस्क अवॉइड नहीं कर सकते। तो जो लोग ये सोच के बोलते हैं कि अरे वो तो इवेंट आ गया इसलिए मेरा नुकसान हो गया, ब्लेम करना छोड़ दो। हाँ ठीक है, मजे मस्ती के लिए कर रहे हो ठीक है, लेकिन इंटरनली इस चीज़ को एक्सेप्ट करो कि शेयर बाजार में जो कुछ भी हो रहा है आपके अकाउंट के साथ, ओनली यू आर रिस्पॉन्सिबल. भैया मैंने उसको अपना अकाउंट मैनेजमेंट के लिए दिया तो नुकसान हो गया, यू आर रिस्पॉन्सिबल, क्यों ट्रस्ट करके दिया? अरे भैया मैंने उसके एक लाख रुपए की ट्रेनिंग ज्वाइन करी, यू आर रिस्पॉन्सिबल, क्यों आप उसके Uh, सिर्फ एम टू एम से अट्रैक्ट होके चले गए? अरे भैया मेरे साथ ये हो गया बिकॉज उस दिन तो ये पुतिन भाई साहब ने आके बोल दिया, यू आर रिस्पॉन्सिबल. किसने कहा था हंड्रेड परसेंट पूरा कैपिटल लगा देना? मानते हो कि नहीं कमेंट्स में ज़रूर बताना। तो आपको एक चीज़ समझनी पड़ेगी कि यहाँ पर आप रिस्क अवॉइड नहीं कर सकते। एंड फाइनली आज का एक और पॉइंट बताता हूँ, अगला पार्ट चाहिए तो psychology कमेंट्स में लिख दीजिएगा।
जो अच्छी Trading होती है, जो मुझे समझने में करीब साढ़े तीन चार साल लग गए थे, अच्छी Trading होती है ना, वो तो बोरिंग Trading होती है। अब आ, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि अगर आपकी Trading काफ़ी एक्साइटिंग है, रोज़ रोमांच बना रही है, रोज़ एक्साइटमेंट दे रही है, तो आप पैसा नहीं बना सकते, बना सकते हो। लेकिन अगर आपको लंबी पारी खेलनी है, दस साल की, पंद्रह साल की, पैंतीस साल की, इस तरह की thirty five, ten, twenty five, thirty five years की अगर आपको इनिंग्स खेलनी है शेयर बाजार में, तो दोस्त पैसा तभी बनेगा जब आपकी Trading स्टाइल बोरिंग होगी, और बोरिंग स्टाइल से ही आप पैसा बना पाओगे। मैं आप लोगों को बता दूं कि आज के समय पे भी नाइन्टी परसेंट समय जब मेरा स्क्रीन खुला रहता है Trading का, तो मैं सिर्फ ऑब्जर्व कर रहा हूँ, मैं सिर्फ देख रहा हूँ, मैं ट्रेड सिर्फ टेन परसेंट टाइम्स करता हूँ। In fact there are days, तीन चार दिन कभी कभार निकल जाते हैं जब मैं ट्रेड एग्जीक्यूट ही नहीं करता। क्यों? मेरा सेटअप फॉलो नहीं हो रहा, मेरा रिस्क उसके साथ नहीं आ रहा, वोलैटिलिटी मुझे फेवर नहीं कर रही और मेरे अंदर कन्विक्शन नहीं आ रहा है। ऐसे में मैं स्क्रीन को बस ताकूंगा, बहुत ज़्यादा भी नहीं, because ultimately क्या होता है, वो बोलते हैं ना, बुलाती है पर जाना नहीं, स्त्री का डायलॉग है। तो ये स्क्रीन आपको ना हमेशा बुलाएगी कि अरे ठीक है यार, पूरा हंड्रेड परसेंट सेटअप नहीं बन रहा तो क्या हो गया, सिक्सटी परसेंट बन रहा, आ जा थोड़ा तो पैसा कमा ले, हज़ार रुपये तो कमा ले आज के दिन। ये इस तरह अट्रैक्ट करती है, यही ट्रैप होता है। इस हिप्नोसिस से जो वो आपको आकर्षित करने की कोशिश कर रहा है स्क्रीन, उससे बच के रहना है। आपको वो हमेशा ये लुभाने की कोशिश करेगा कि भैया ये ट्रेड चले गया तो तू मिस आउट कर देगा, फोमो हो जाएगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं होता। मार्केट आज भी यहीं पर है, कल भी रहेगा, साठ साल बाद भी रहेगा, बहुत अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी। अपने आप का टेम्पटेशन यहाँ पे रोको। दोस्तों आशा करता हूँ आज के पांच पॉइंट्स आपको बहुत इंपॉर्टेंट लगे होंगे, आपकी Trading करियर में हेल्प करेंगे। पसंद आया तो लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा। और हाँ, अगर नॉलेज बढ़ाना है तो कुकू एफएम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाके चेकआउट जरूर कीजिएगा। Till then keep learning, keep growing, keep investing and keep trading.